इस मर्ती दिवस है तो मैं उनको नमन करता हूँ, बंदन करता हूँ और उनके किये कुशल कारियों को याद करते हुए उनको कुस्पांजली अर्पित करता हूँ. आज I honor and wish greatness in you, आप में नहित, महनता और मानुता की में शुपकामनाय देता हूँ, में इस सभी साथियों को मेरा जैभी में। PBSP के और MKSOT के शोद बाक्ति के साथ समझाने वाले को समझना होगा और समझकर समझाना होगा और समराथ असोग करा जाएगा, सब को वैबुक बनाएगा। साथियों, हमारे PBSP के जो पांच सब्जेक्ट हैं, उसमें दूसरा जो सब्जेक्ट है, कल्चर ओफ एजुकेशन पर, सौरी, एजुकेशन फिलोसफी और बहुजर मुवेंट, एजुकेशन फिलोसफी और बहुजर मुवेंट पर हम लोग कर्चा कर रहे हैं, और आज चौ और डॉसरा एजुकेशन फिलोसफी और बहुजर मुवेंट, और इसमें वाट इजुकेशन फिलोसफी और बहुजर मुजर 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 मुज में थोड़ा सा हमको इनके एतिहासे ग्राउंड में जाना पड़ेगा और थोड़ा सा उसको समझना पड़ेगा तब जाकर कि यह बास समझ में आई पीं सुलाई 1942 नागपूर में डिप्रेस कि लास का एक ाजवीशन बावा साuk ने बुलाये था और यह तीसरा अ है और यह अदिवसन महतमूर था इसलिए महतमूर था कि इसरेत कास्ट फेडरेशन की इस्थापना की थी और उस समय लेवर नेशनल लेवर पार्टी में सारे लोग चूँके इनवाल्व थे तो 1937 में एमेले फैमेले चुने गई लोग बाग तो उसके पांच साल बाद ये 1942 में पहला अधिवेशन बाबा साब ने इस अंतराल के बाद बु लोग थे ये बाबा साब से बहुत खुश थे कि बाबा साब ने बहुत अच्छा काम किया हमको काम करने के लिए एक प्लेट फार्म दे दिया और हम लोगों को इस का इस काम पर बाबा साब के बहुत रिडी रहना चाहिए ये सब बाते लोगों ने उनके लिए की और बिसे सब बहुत नाराज थे और नाराजी में उन्होंने लोगों को कहा था कि एनिलेशन अफ कास्ट उसमें इस राइटिंगे स्पीचिस में उन्होंने कहा था my final word of advice to you and educate, agitate and organize have faith of ourselves and never lose hope I shall always be with you and I know you with me तो साथियों ये जो है इसके दर्श्टांक में मैं आपको बताना चाहता हूं कि इन लोगों ने बाबा साब के मान सम्मान में एक पत्र भी दिया था और वो पत्र मैं आपको पढ़के सुना हूँगा ये राइटिंग इंड स्पीचिस में ये दिया हुआ है कि और इस जो पत्र है इस पत्र के प्रतियोत्तर में बाबा साब ने वो एक अपनी स्पीच दी थी उस स्पीच में ये सब्द बोले थे और उन सब्दों का मैं ब्याख्यार बाद में करूँगा लेकिन पत्रों का बताना बहुत जरूरी है क्योंकि इस से हमारी बहुत सारी पिच्चर किलियर हो जाएगी अबर मोस्ट बिलवड बाबा साथ ये उन्होंने का है ये मैं पता दू इसको अबरू इस सोन जरू बादाश साथ अंबिटकर बिल्यूट जरू ज़ीन सिर्टी कर्णी नाद जरूटकर लाइओ एट जरूट जरूग विजवीं मैं घरू एडिर्वाइट जरूटरू जरूट। टू दा उन्रेलेबिल डाक्टर बाबासाब अम्बिटकर में पीएजडी डिएस्टी जेपी बारेट ला मेंबर आप दा एक्सक्यूटिव कांसल आप एच इदा वाइसरोय उनको इन्होंने एक पत्र दिया था वो पत्र में पढ़कर सुना रहा हूं जे बहुत बड़ा पत्र है ये चमचागीरी से कहिए या उनकी मीठी मीठी बातों के लिए कहिए या उनके बहुत मान सम्मान के लिए उन्होंने किस तरीके से पत्र को लिखा है बीड चेरבעं में Corporate Committee अे लिए All India Depressed Class Conference held at Nagpur. Big responsibly to present you this address on the occasion of your having completely 50th year of age in token of our grateful appreciation of your long, sustained and untarailing gene work on the cause of the downstream and dumb million of the India. Baba साब के 50 में जन्म दिन जन्म वर्स के उबलच में उन्होंने कहा था कि आप जो है बहुत बहुत लंबे समय तक जीएं, आप लंबे समय तक रहें और इसी तरीके से हमारा पारदर्सन करते रहें ये language इसने दिखाई रहें. This year is by coincidence, a most important one in the history of the depressed class of India in as much as you have completed 50th year of your age. and you have now changed your sphere of work from active politics to the executive. If your life history is anything, it is nothing but the history of progress of the oppressed, millions and sacrifice of one individuals. You are not only on individual to us, but in institutions, you are our slow soul guide, friend and philosopher. Nay, you are the only probe of the depressed classes. Your continuous and sustained efforts in the just and righteous cause of the unfit of our class are really the means of such benefit as we have so far achieved. A building lawyer, as you were with a vast future, you risked your all the growing of ourselves wholeheartedly in the struggle of the relieving of the distressed from the oppressed. In doing so, you did not have to realize you are anti-goosing your future clients versus touches classes for a fight in the interest of the depressed class. Is it a fight against the so-called caste Hindus? Little did you wonder realize your efforts in a sports-sourced space of two decades would result in the recognition of the rights of the depressed class as a living entity, necessity in the seating in the highest excursor of the country. The procession from the railway station, Nagpur to the conference, Pandal and the grand attention in the conference session are testimony of the extent which you are held and esteem of the people of the communities. This spontaneous expressed in what the expression of the devotion of our classes to you, for you and have done. You are more than the creator to us. We are through by the creator in bottomless voice. But unlike him, you have done everything to lift us up out of it. We can find in his day no equal to you. In respect of your head and heart, who for no further reason than service to your classes, has been as liberal you in keeping upon the purpose, freely and devoting whole life and energy for our cause. What's fail us to open our heart and give, experience our feelings. Safis is say that they are any living God on earth. He is the personalized in you. We again offer you our sincere and heartful gratitude and wish you a long life as our mission on his earth may be fulfilled. This letter was the letter to our father. रेपलाइं तो अडरेस डाक्टर बावसाफ सेंट, लेडिस एंग जेंटलमेंट, बावसाफ निस पत्र का जवाब दिया, और जवाब लेटर तो काभी बड़ा है, लेकिन मैं नीचे का पहरा पढ़के सुनाऊंगा, कि वो लेटर पढ़ऊंगा तो पढ़ने से कोई मतलब राप,ज़ा निचे वो जाता, यह लगास एंग मिनीचा यह लगटेज बनेटा जेघर अनुछरन फो आथएर रा ध्य बीड़ीश इसाना टांणेट जा हैंग यह लेक्ट इनट्र व्यशन ट्रा बाःता, नीमा जेता, लेट देट ठंकर मृट कई लिगए हैंग। until we win our rights you promise to do your part I promise to do mine आप अपने बच्चन को निभाएं और मैं अपने को निभाएं with justice on our side हम अपना एक दूसरे का justification करें I did not to see how we can lose our battle हम कैसे अपना उद्धारेंगे यह हमें देखना होगा the battle to me in a matter full of joy the battle is in the fullest sense if spiritual there is nothing material or sorted in it for our is a battle not for wealth for our power it is battle for freedom it is a battle for the creation of human personality which has been suppressed and multilated by the hindus Hindu social system and will continue to the suppressed and multilated if in the political struggle having confidence यह 5 अलाएं ले पाबा साब ने ओहना बोली तो इनको समझने के लिए बहुत जरूरी है वाबा साब इन पांच चीजों चावी चादे यहां educate का मतलब बाबा साव ने क्या लगाया यहां और्नाइस का बाबा साव ने मतलब क्या बताया कि वो क्या कहना चाहती थी कि आपको ये काम करना है यह बाबा साथ जो कहना चाहते थे उसको समझने के लिए बहुत जरूरी है कि हम इन सब्दों को बहुत बारीकी से समझें पहले दिन जिसमें बाबा साब मैं सिच्छद बनों के जो एजूकेशन की बात करते हैं तो बाबा साब यहां यह कहते हैं सिच्छा का मतलब यह है कि आप जैसे बाबा हम यह बात कहते हैं कि जिस प्रकार हम जात्य को समझने में कम पड़े हैं इसी प्रकार हम सिच्छा को समझने में कम पड़े हैं एजुकेशन फिलोस्पी को समझने में कम पड़े हैं तो जो सिच्छित बनों का सब्द है वो बावा साथ कहना चाहते थे कि आप यहां सिच्छा का मतलब सोच विचार करने में हमारा समाज सोच विचार कर इसलिए हम किसी प्रकार का social transformation movement यानि किसी प्रकार्च के किरांती करने में अस्पल रहे हैं। बाबा साब कहते हैं कि आपको सिच्छित बने का मतलब है आप सोच किचाप सोच विचार करने वाले बने आप thinking skill वाले बने और आप बने नहीं आप समाज को भी बनाएं सोच विचार करने वाले समाज का भी दिर्मार करें जब आप सोच विचार करने वाले बनेगी और सोच विचार करने वाले समाज का दिर्मार करेंगी तब आगे बड़ पाएं कि को बाबा साथ सोच विचार जो सिच प्रपक्ट निए एक साथन राव और सोच विचार करने वाले बनगे और सोच विचार करने आप साहसन करता टॉम बनी तो thinking thinking people want design and way forward the quality of our future will depend सासन करता मैं यहां बताना चाहता हूं कि बाबा साब ने यहां जो यह बात बताई कि आपको सोच विचार करने वाला समाज का निर्माढ हमको करना पड़ेगा और सोच विचार करने वाले समाज से ही हमारे लोगों का कल्याण हो पाएगा ये बात बाबा साहब ने कहा और तब ही हम जो है सासन करता समाज सासन करता कौम बना पाएगे समाज बना पाएगे ये सिच्छित बनो का नारा है सुलोगन जो है जिससे मतलब बनता है कि सोच विचार करने वाला बनो और सोच-کचार करना सिخाओ और सोच-कचार रखनने वाला समाज बनाओ अब यह बात जो एग्युकेशन के वाद जो एजिटेट है एजिटेट में एक जब भी आप एजिटेट करें गें तो दो लोगों के प्रति करी जाएगी एक तो आप agitate करेंगे आप जब भी कोई नई action ideology में जाएंगे तब आप उसको agitate करेंगे या आपके बिरुद्ध जो कारवाई कर रहा है उसके खिलाप आप अपना पच्छ रखेंगे तो agitation action ideology के साथ जड़ा हुआ है कि जब आप संगर्स करेंगे तो उसमें हमेशा हमेशा जो है possibility छेपी रहती है अगर आप सोच विचार करने वाले बन जाते हैं और आप किसी ideology में अपने को active जब भी करेंगे तो दो तरीके कि या तो आपके साथ जो कोई आपके जो आपका सासर करता बना हुआ है उसके खिला संभाबनाए खोजो और संभाबनाए सीखो संभाबनाए खोजो और संभाबनाए सीखो और संभाबनाओ वाला समाज बनाओ कि जब तक आप संभाबनाओ वाले समाज का निर्मार नहीं करेंगे जब तक आप possibility में काम नहीं करेंगे तब तक आप किसी भी action ideology में काम नहीं कर तो यहां बाबा साब का यह सुलोगन एजिटेशन कि हमको संभावनाए खोजो और संभावनाए सिखाओ और संभावनाए खोजने वाला समाज बनाओ जब आप सोच मिचार करके कोई काम पॉसिविलिटी में काम करेंगे संभावनाए खोजने का काम करेंगे तो आपको देखेंगे कि उसमें आपकी सरजनता छिपी रहती है क्योंकि संगठन आज अगर हम आज 6,743 जातियां हैं और उनको औरनाइस करने का अगर हम काम लेते हैं अब तो 6,743 तो साफ कासी राम आज तो मनुबादियों ने यह विवस्ता जो है कास्ट लगवाएं दस जार बना दी हैं अगर इनको हम जब औरनाइस करने के लिए बैठेंगे तो यहां पर हमारी एकसान आइडिलोस यहां पर हमारी सरजनता छिपी है तो यह सरजनता जो है ऐसा काम समाज में एडिटेट और औरनाइस के अगर आपको सरजनता जनम लेती है तो सरजनता सीखो सरजनता सिखाओ और सरजनता बाला समाज बलाओ तो बाबा साब अपने कारकरताओं को 20 जिलाई 1942 को नाकुर में ड़िप्रेस किलास का अधिवेशन बलाया था और उसी ड़िप्रेस किलास के और वहीं पर पहले दिन का अधिवेशन उन्होंने सभी लोगों को दिया था दूसरे दिन का अधिवेशन उन्होंने यूथ को दिया था और तीसरे दिन के अधिवेशन महिलाओं को एड्रिस किया था यह जो अधिवेशन था यह बाबा साब के जीवन का बहुत टर्निंग प लासके सदिवेशन में बुला करके सुदूल कास्ट फेडरिशन का गठन किया तब लोगों ने बावा साब से जाकर करके उनको सम्मान की बात की तब बावा साब ने वहाँ ये एजुकेट, एजिटेट एंड और्णाइशन को समझाने का काम किया साथियों ये जो समझाने का काम किया तो यहाँ जो सबसे बड़ी बात यह है कि जिस प्रकार हम जाती को और जाती के कल्चर को समझने में कम पड़े हैं इसी प्रकार हम बावा साब के एजुकेट, एजिट and organization को समझने में हम कम पड़े हैं अगर हम इसको समझ जाएं समझ गए होते या समझ चुके होते social transformation movement के लोग तो पूरे देश के और भी संग्टन के लोग हैं वो भी इसी चीज़ को समझा रहे होते तो हम कही न कही किरांती अब तक कर चुपे होते ये किरांती न हो पाने के कारण सिर्फ इतनी सी बात है कि इन सब्दों को समझना और इन सब्दों के भाव को समझना और भाव को न समझ बाने के बज़े से हम लोग किसी प्रकार की किरांती या किसी प्रकार का social transformation movement को गती नही जो समझना और समझाना बहुत जरूर है इस बावा साब की इन तीन सब्दों में 21 सदी के नॉबल पुरुषकार विजेता नॉबल पुरुषकार के एडवर्ड डी वोनो इसी एजुकेशन फिलोस्पी को इसको जो है नॉलिज इंटेलिजेंस और थिंकिंग इसकिल के साथ व इसकिल और थिंकिंग इसकिल इस अल्टिमेट हीमिन रिसोर्स यह जो सोच विचार करना है यह सब गती के बसका काम है यह पस्च्छी और जानवर नहीं सोचेंगे इसके लिए और पावर इस दा पावर से दा पावर ऑफ दी पॉसिबिलिटी और यह जो पावर है संभावन होना है जिसको एजिटेट की हम जो जिसमें हमने बात की है पॉसिबिलिटी इस डा ड्राइवर ऑफ थिंकिंग तो यह आप निश्च्छत रूप से समझजिए कि इस काम को समझने के लिए हमको यह समझना जरूरी है कि बाबा साब के इन तीन सब्दों में क्या चीज भरी ह हूं कि हैवे कोगई के बीछे звуч कर गशेत जो बाबा साब का माहर तराव कर झोंदोलन था उस बाबा साब और बाबा साहब को अनुई जब PAnnie के लिए गए तो बाबा साहब और बाबा साहिव कर अंवाई यू पर हमला हुआ bit को आज हमला हुए उसके चाचु के विटानि नहीं की, जब उनकेgementर कारिवाय नाही बावा साहब को का जो है मोटिव वह बहुत ज्यादा बढ़ा उनका उथ साम्हादा बढ़ा और उन्हों नहीं जान जब उनको जब ऊद्धारम उनका जो है उनका मोटिब बढ़ा उनका तो हैब पेसेंस और नेवर लूस पेसेंस जब उन्होंने अपने आपको समाल कर रखा तो साथ यो उसी साल उसी साल 25 दिसंबर 1927 को बावा साथ ने जब अधिवेशन बलाया अपने कार करताओं का उस अधिवेशन में साम के पाँच बज़े मनुस्मर्ती जिसको हम कहते हैं काला कानून जिसे कहते हैं उसको भी जलाने का काम यह अधिवेशन की वज़े से आया उन्होंने अपने को कहीं भी डिस्टर्ब नहीं होने दिया उन्होंने कहा कि जब मैंने एक अच्छा काम किया मानवी आदार पर काम किया उसमें बिट्रिस गवर्मेंट ने हमारा साथ दिया तो उनका कॉन्वीश डवलप हुआ और कॉन यानि कि 96 साल पहले किया आज आज देखिए बाबा साब ने उसमें जो काम किया जे उनके कॉन्वीडेंस और उनके पेसेंस का प्रड़ाम था आज आप एक कागज जला करके दिखाईए मनुसमर्ती छोड़िए किसी बेत पुराण के कागज को जलाएंगे तो हमारे देश म तरही तरही मच जाएगी तो यह एक बाबा साब का कॉन्वीडेंस था यह चीज जो पांचो सब्द जो बाबा साब ने बोले हैं कि educate, agitate, organize, have a patience, have a confidence यह तीनों पांचों चीजों के भाव को और इस education philosophy को समझना और समझाना यह MKSOT के लोगों की जिम्मेदारी है तभी हम social transformation मुमेंट को गती दे रहे का काम कर पाएंगे क्योंको बाबा साब एने वियार अम्मेटकर education philosophy में एक चीज मैं और कहीं पढ़ता हूं बार बार उस चीजों को मैं कूड करता हूं कि वियार अमिटकर सेड एटे सिदार्थ कॉले डिरिन 1954 बाबा साब ने 1904 में सिदार्थ स्क आप अपने दिमाग को बढ़ाएं अपने दिरस्ट को बढ़ाएं अपनी कैपिसिटी टू थिंक सोच विचार करने के से दिमाग को बढ़ाएं अपने विजन को बढ़ाएं और अपनी कैपिसिटी और अपनी समस्याओं की समयधान करने की योगता को बढ़ाएं अपनी को तो विरिंग डेट कैपिसिटी इस चमता को लेकर किया ये डेट विजन डेट अविल्टी तो फॉर्म जज्मेंट तो बियर अपन दा एक्ट्वल प्रॉब्लम और सही समस्या के समाधान तक पहुंचने का काम which vast mass of the people of this country are facing today जो आज वर्तमान में इस देश का अधिकान्स लोग जिस समस्या से गिरसत हैं इस समस्या के समाधान तक पहुंचने का आपकाम करें ये बावा साब का जो educational जो social transformation movement के लिए जो message और उनका educational message है वो ये थासाती हो तो हम यहां समझ चुके हैं के education, agitate, agonization का जो हम लोग अर्ष समझे हैं आगे जो है बावा साब कहते हैं which is more important वो उनकी ideology से एक चीब निकल कर क्या आती है वाट इस दा मोर इंपोर्टेंट, capital और wisdom पूजी ज्यादा महत्मूड है के बिस्डम मानवता ज्यादा महत्मूड है Capital is Lakshmi, Capital is Lakshmi and wisdom is wealth, Capital is Lakshmi, wisdom बैपैत है Education philosophy is in the center of notion of caste, thinking skill, cooperation and recustomer society That is the aspect of the education philosophy of the Bahasa Our task is an uphill task, our task is an uphill task, great height attracts us but not the steps towards them हमेशा ऊची हाइट हमको attract करती है, लेकिन वहाँ जाने के लिए सीडिया नहीं होती है हमको रास्ता खुद बनाना होगा Self help is the best help इसके लिए हमको Self help is the best help and self respect moment cannot be successful without self help हमें अपनी moment को आगे बढ़ाने के लिए हमें अपने आपको ही आगे बनाना पड़ेगा We must use our own brain and own resources हमको अपने दिमाग और अपने साधनों का खुद यूज करना पड़ेगा हमें यहाँ पर बाबा साब की आइडोलोजी को समझने के लिए और इसको implement करने के लिए और जीवन में उतारने के लिए हमको we must use our own brain and own resources we must deserve before we desire to develop responsibility and creativity in our self own self will be the starting step towards annulation of caste and lead to tremendous national change तो साथियो यह जो education philosophy बाबा साब की है यह हमारे लिए कितनी उप्योगी है किस तरीके से उप्योगी है यह हम समझने में यहां सुगए education along made de-cast देखिए बाबा साब की जो education से फिर वहीं बात बलोट कर गयाती है education along made de-cast in the notion of caste culture of stability अगर हम educate होंगे तो हम caste को भी de-caste process में ले जाने में सफर हो सकेंगे अगर हम सोच बिचार करने वाले होंगे तो caste को भी dilute करने का काम कर सकेंगे but if used with thinking skill and cooperation it becomes a dynamite which can completely annihilate the culture of caste in India अगर हम सोच बिचार करने वाले बनेंगे तो हम caste को भी dilute कर सकेंगे और सोच बिचार करने वाले समाज को बनाने में निकर्म होए तो हम जो है सासन करता समाज भी बना लेंगे और कास्ट को पूरी तरीगे से dilute कर सकेंगे साथ ही बस ये बात में आपको बताना चाहता हूँ कि बावा साब की education philosophy में इन चीजों से ये इस फस्ट होता है कि बावा साब समाज को जो देना चाहते थे message जो संदेश देना चाहते थे वो संदेश इस तरीगे से निकल करके साथ यो आया है आगे का जो हमारा अगरा जो हमारा subject पर जो topic है वो है definition of social efficiency तो साथियो इस बैसे में कोई definition तो हमें नहीं वालूं लेकिन ये जो एक annihilation of caste में annihilation of caste में बावा साब को message देते हैं उस message से इस पर समझ में आता है कि उनकी जो है definition of social efficiency definition of social efficiency में उन्होंने कहा है एक राजनीतिक सुधार के लिए सामोजिक सुधार क्यों जरूरी है एक दूसरे नमर का जो chapter है इसमें बावा साब कहते है the path of social reform like the path to heaven at any rate in India the path of social reform like the path to heaven at any rate in India is the truth with many difficulty social reform in India has few friends and many critics critics the critics fall into two districts classes one class consist of political reformers one of the socialists बाबा साब कहते हैं कि सुधार में या भारत में सुधार जो है स्वरक्स की तरह काम करता है और अने कठिनाईयों से भरा हुआ है भारत समाद में बारती समाज में सुधार करने वाली मित्र कम आलोचना करने वाली मित्र जादा है एक बर्ग राजनेतों सुधारों की बात करता है और दूसरा बर्ग समाज सुधारों की बात करता है तो साथियों ये जो कंसेप्ट है इस कंसेप्ट के नीचे बाबा साब कहते हैं ये एक समय था जब सामाजे कारिकुसलता के बिना सक्रीटा के अन्ड सवी चित्रों में इस्थाई सामाजे की प्रगती असंबव थी एक समय ऐसा था जब सामाजे कारिकुषलता सामाजे कारिकुषलता का मतलब सोशल एफिशेंसी की छमता और इससे बाबा साब कहते हैं बहुत बढ़िया बात कहते हैं को कुरूतियों द्वा प्राख की जाने वाली शैतानों के कारण हिंदू समाज में कारी को सिलता का आभाऊ है। यह नहीं है हिंदू समाज के अनदरर लेकिन अब इन भी उल्कुल भी नहीं है और बुरायों को खत्म करने के लिए अथक प्रयात्न किया जाना चाहिए हमको गिरिट के साथ हमको प्रयास करने चाहिए अगर हम ऐसा प्रयास करने में सफन हो जाते हैं तो हम निश्यत रूप से समाज में एक बड़ी किरांती ला सकते हैं यहां बाबा साब ने कि इसको समझने के लिए बा महत्पूर राजनेतक और सहच्छडिक संस्ताओं के निर्माण में सहयोग किया है इन संस्ताओं में के लिए जाने जाते हैं उन्होंने इन सब्दों का इस्तेमाल एक सामाजिक डर्विन बादी सिद्दान्त के अर्थों से किया है लेकिन डिवे और अन्न लोग इस सब्दाबली को संकुचित अर्थ और उद्दोग पतियों उप्योगताबादी दिर्श्चोंट से बाहर निक इनस तबीस में increasy and अजुकेशन के पब्लिस होने के बार इन सावाजिक शंधा पर निर्व करती है के । विसेश इस बात में सच्छम है वह इस्तिरी या पुरस अपनी काबलियत का चुनाव करें और उसका पूर्णतिया बिकास कर सकें इस प्रकार सचे तरीके से सामाजिक किरिया कलापों में अपना योगदान दें एक ऐसी ववस्ता जो एक व्यक्ति के पे से उसकी जाती या बर के आदार पर पहले से ही तै कर दें ऐसी सामाजिक अच्छमता होती है अपने उद्दव के आधार पर इस सब्द बीसवी सदाब्दी के सुलवात में बैग्यानिक सद्दान्तों के आदार पर समाज, राजनी तो आरतिरुस्ता के च्छमता के आधार पर पुर्नर गठत करन एगर हम इसमें अपने को अगर एक्टिव करें तो हम जल्दी बहुत बड़ी किरानती इसमें ला सकते हैं, ये हम को जो है सामाज इक दर्ष्टकोंड अपना मजबूत करना पड़ेगा और सामाज इक दर्ष्टकोंड तभी मजबूत कर पाएंगे जब आप एदूकेट, एंजिटेट एंड और्णाइस को सही तरीके से समझ करके उसको इंप्लिमेंट करने का काम कर पाएंगी साथ ही हो इसी के साथ मैं एक बात और कहाँ चाहता हूं या साथ ही हो कि बाबा साथ ने जीवन भर जिस भी एजुकेशन फिलोसफी पर काम किया उन्होंने जिसको उन्ह बात ऐसा लगता था कि जैसे यह उनके हमको अट्बाटी घी बेक्स लगती है लेकि उनके लिए अट्बाटी नहीं थी जो बाबासाथ के साथ काम कर रही थे इसलिए इसलिए मोस्ट इपर्टिंट ट्यप्लिमेंट ऑप आइडिलोजी ऑबाबा साथ ही सेल्प और अपने में उतारें और अपने बियुवेर में उतारें अपनी एक्षन आइडिलोजी में उतारें तब ही हम देख पाएंगे कि बाबा साब के इस सब्दों का मूल भाव क्या है और कैसे बन पाएगा क्योंकि बिना सोच बिचार करने वाला समाज कभी जो है सासक नहीं बन सकता और सा सक बनी भी जाएगा तो वो टिक नहीं सकता यह हमको समझना पड़ेगा और जब तक हम इस आइडिलोजी पर काम करेंगे इसलिए MKSOT द्वारा आप देख पा रहे होंगे कि सबसे पहले सोच बिचार करना सिखाने की बात करते हैं जात्य को समझने की और समझाने की बात करते हैं बहुजन मापरसों की बिचारदारा को समझाने की बात करते हैं सोच बिचार करने सिखाने की बात करते हैं कॉपरेशन की बा साथियों को मेरा जैभी. मैं अपनी बात को यह इन्वी टन्यवाद.